नमस्कार फ्रेंड, जैसे कि मैं आपका मित्र बोल रहा हूँ और आज मैं आपको स्मार्ट टीवी में आपके जो फाइल मैनेजर होते हैं और फाइल मैनेजर हो गया और इसके बाद आपका जो कोई भी ऐप्स वगैरह चलाते हैं तो आपके जो ऐप्स वगैरह काफ़ी स्लो चलते हैं और काफ़ी धीमे चलते हैं, तो उसको कैसे आप सही कर सकते हैं, उसको आप कैसे बना सकते हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास यदि एक एम आई की टीवी है तो उसको आप कैसे सही करेंगे और उसको आप कैसे सही बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपने स्मार्ट टीवी में होम स्क्रीन में आ जाना है और होम स्क्रीन में आने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपका इंटरफेस मिलेगा आपकी स्मार्ट टीवी पे। इसके बाद आपको क्या करना है कि यदि आपके पास यहाँ पर आपको फाइल आपको यहाँ पर टीवी मैनेजर मिलता तो ठीक ही ठीक है, यदि आपको टीवी मैनेजर नहीं मिलता तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ से आपको जाना पड़ेगा प्लस में। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्लस में आना पड़ेगा और जैसे ही आप प्लस में आएंगे तो आपको यहाँ पर से ऐसे ऐड कर देना है, तो आपके जो ऐप्स होंगे वो पूरी तरह से ऐड हो जाएंगे। और फिर इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको टीवी मैनेजर पे आना है और टीवी मैनेजर पे आएंगे आप जैसे, तो यहाँ पर आपके कुछ इंटरफेस ऐसे आएगा। तो आपको क्या करना है सबसे पहले कि इसको कैसे आपको क्लियर करना है ये सब कुछ मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसमें आप देख सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा एक एक करके कि आपका जो सिस्टम, सिस्टम का स्टोरेज है तो तीन दशमलव ग्यारह जी बी है और ऐप्स एंड डाटा में दो सौ एम बी है और, और अदर्स में आपको एक दशमलव पाँच जी बी है। तो इसमें आपका जो रैम है तो रैम आपका यूजेस पचपन परसेंट है और जो वेस्टेज एम बी है तो वो दो दशमलव आठ एम बी है और तैंतीस ऐप्स आपके जो है तो पूरी तरह से रन कर रहे हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इसको आपको मैं आज बताऊंगा कि इसको कैसे आप इसको बंद कर सकते हैं और इसको इसमें आपके जो नीचे और ऑप्शन दिया है memory boost करने के लिए, क्लियर करने के लिए, अनइंस्टॉल ऐप हो गया, डीप क्लियर और अनइंस्टॉल यू एस बी और सेटिंग्स वगैरह, ये सब कुछ आपको क्या-क्या इसमें मिलता है ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो इसमें यदि आपके ऐप्स वगैरह बहुत स्लो चल रहे हैं तो इसमें आपके जो स्टोरेज है तो ये भरा रहता है, जिसके कारण से रन करता रहता है। तो इसके कारण से आपकी जो स्पीड होती है तो स्पीड काफ़ी कम हो जाती है। तो यहाँ से आप उसको सही कर सकते हैं टीवी की। तो सबसे पहले यहाँ से आपको ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा। ऑप्टिमाइजेशन जैसे ही होगा तो आप देख सकते हैं बूस्टिंग मेमोरी हो गई है और इसके बाद जो वेस्टेड डाटा स्टोरेज लिया हुआ है उसको भी क्लियर कर रहा है और एंडिंग प्रोसेस आपके जो ऐप्स हैं तो बीस ऐप्स जो आपके रन कर रहे थे वो भी पूरी तरह से स्टॉप हो गए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ फोर्टी फाइव हो गया है और जो ऐप्स रनिंग कर रहे थे तो वो छब्बीस हो गए। तो इस तरह से आप अपने टीवी को यदि स्लो चल रहा है कोई ऐप्स वगैरह और रन नहीं कर रहा पूरी तरीके से तो उसको सही कर सकते हैं। फिर इसके बाद नीचे चलते हैं तो सबसे पहले memory boost में आपको जो है तो memory boost भी करना है। तो कैसे करना है, यहाँ पर से ओके करना है और ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ आपको एक एक ऐप्स बता रहा है कि आपको कौन कौन से ऐप्स पूरी तरह से अभी रन कर रहे हैं और उसको कैसे स्टॉप करना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बूस्ट मेमोरी में क्लिक कर देना और जैसे ही बूस्ट मेमोरी में क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ जो ऐप्स रन कर रहे थे तो रैम जो थी आपको तो दो सौ तिरपन एम बी आपका यूजेस में कर रही थी, जिसके कारण से ये पूरी तरह से स्लो चल रहा था और ये स्टॉप कर दिया गया। फिर इसके बाद क्लियर करने के लिए तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि अभी ये सर्च कर रहा है कि आपका कितना एम बी यूजेस हो रहा है। तो अभी यहाँ पर एक एम बी हो रहा है क्योंकि मैं memory boost कर चुका हूँ, तो एक एम बी आपका पूरी तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पर से मैंने ओके कर दिया। फिर इसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा ऐप्स अनइंस्टॉल करने के लिए। तो यहाँ पर जो ऐप आपके जो ऐप डले हुए हैं टीवी पे, तो वो ऐप बताएगा कि आपको कितना स्टोरेज ले रहा है और कितना है और कौन कौन से ऐप आप उसको यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो आप यहाँ से इसको रिमूव भी कर सकते हैं और इसको आप सही सही भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद आगे डीप क्लियर है, तो डीप क्लियर में आपको देख सकते हैं लार्ज फाइल हो गया, ऐप्स डाटा हो गया। तो आप इसमें देख सकते हैं कि 26 ऐप्स टोटल डले हुए और 26 ऐप्स में आपको 500 सौ एम बी डाटा यूजेस लिया हुआ है। तो यहाँ से आप उसको ओके करके देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि कितने कितने में आपका एमबी डाटा लिया हुआ है एक एक करके ऐप्स आपका पूरी तरह से। तो यहाँ से आप उसको रख भी सकते हैं और यहाँ से आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। फिर फिर इसके बाद फुल क्लियर आपको, तो इसमें आपको फुल क्लियर में आपको मिलेगा free up to most of your storage. जो आपका स्टोरेज है तो यहाँ से आप इसको क्लियर करेंगे तो आपका जो स्टोरेज रहेगा जो यूजेस में नहीं है, ऐप्स वगैरह में जो आपको चलाने के बाद उसमें यूजेस डाटा बन जाता है, तो यहाँ पर से आपका ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा और पूरी तरह से आपको सही हो जाएगा। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि ये क्लियर कर रहे हैं, तो क्लियर में आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है और इससे क्लियर होगा तो आपकी टीवी जो है तो थोड़ा स्पीड में चलने लगेगी। इसमें आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा वक्त लगेगा आपका। तो इस तरह से आपको क्या करना है, बैक करना है और बैक करने के बाद फिर इसके बाद आपको इंस्टॉल टू यूएसबी, यदि कोई ऐप वगैरह आपको इंस्टॉल करना है तो यहाँ पर कनेक्ट करके आपको यूएसबी को यहाँ से आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद आपको यूजेस डाटा रहेगा तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपके जो डाटा है तो कितना यूजेस हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि यूट्यूब में जो मेरा डाटा है तो आपको मैं पास से दिखाना चाहूँगा तो वन पॉइंट निन्यानवे जी बी हो गया। फिर इसके बाद आपका जो है तो दो सौ तिरालीस एम बी आपके फ़ोन मीडिया में हुआ, सिस्टम में, आपका नेटफ्लिक्स में। और फिर इसके बाद ये आप यहाँ पर से आप अपने डाटा को देख सकते हैं कि आपका डाटा किस किस में आपका यूज हुआ है पूरी तरह से। फिर इसके बाद आपका सेटिंग्स हो गया और सेटिंग्स में आप देख सकते हैं कि इसमें रख सकते हैं कि ऑटो क्लियर आप कितने में रख सकते हैं। फिर इसके बाद आपका इस तरह से आप अपने स्मार्ट टीवी में यदि कोई भी रन कर रहा है या फिर कोई भी यूजेस है तो आप यहाँ से इसको सही कर सकते हैं। तो आपको इस तरह से आप अपने टीवी मैनेजर को कर सकते हैं। तो आपको वीडियो आई होप कि अच्छी लगी हो, लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो वीडियो देखने के सभी मित्रों का मेरा बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।